Hello Friends, आज हम बना रहे हैं पकौड़े वाली कढ़ी। पकौड़े वाली कढ़ी नॉर्थ और ईस्ट की सबसे फेमस रेसिपी है और किसी भी ओकेज़न पे वहाँ बनती है। holi पे तो इसका खासा ही महत्व है। तो आज हम इस रेसिपी की बेसिक बातें, जैसे कि दही को बराबर चलाने के बावजूद दही का ना फटना और पकौड़े का बहुत ही ज़्यादा स्पंजी होना और सबसे ज़्यादा कढ़ी का थिक होना। तो चलिए ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए मुझे आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए बनाते हैं। पूरी रेसिपी को मैंने पांच भागों में बांटा है। तो ये अभी फर्स्ट स्टेप स्टार्ट हो रहा है जिसमें हम पकौड़ा बना रहे हैं। पकौड़े बनाने के लिए हमें यहाँ पे बेसन लिया है। पूरा एक कप बेसन मैं पूरे रेसिपी में यूज़ करूँगी, जिसमें से मैंने आधा कप बेसन अभी मैंने पकौड़े में लिया है और इसमें मैं नमक डाल रही हूँ। अजवाइन भी मैंने यहाँ पे रखी है जो कि बेसन के साथ काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है। हल्दी, हींग चाहें तो आप हींग भी रख सकते हैं, मैंने अभी यहाँ पे स्किप किया है। इसको आप अच्छे से ड्राई मिला लीजिए और इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका हमें एक अच्छा सा बैटर बना लेना है। थिक सा बैटर होगा पकौड़े का। ये देखिए, ये अच्छा सा बैटर बन गया है। और सबसे इसमें जो मेन टिप है वो है हमारे पकौड़ों के लिए, जो कि है पकौड़े काफ़ी फ्लफ़ी होने चाहिए, स्पंजी होने चाहिए, कड़े नहीं होने चाहिए। इसके लिए मैं बेकिंग सोडा यूज़ कर रही हूँ जो कि एक चौथाई चम्मच है। आप चाहें तो इनो का पैकेट जो कि बिना फ्लेवर का होता है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको मैं पंद्रह मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। मैंने प्याज और मिर्च भी काट रखी है, पर मैं इसे मिला नहीं रही। आप चाहें तो आप अपने पकौड़े में मिला सकते हैं। पंद्रह मिनट के बाद देखिए ये काफ़ी अच्छे से फर्मेंट हो गया है और देखिए ये काफ़ी अच्छा सा, बिल्कुल अच्छा सा टेक्सचर दे रहा है। स्टेप सेकंड, गरम तेल मीडियम आंच पे कर रखा था मैंने और उसमें मैं पकौड़े डाल रही हूँ। मुझे तो हाथ से पसंद है, इसलिए मैंने फटाफट हाथ से डालना शुरू कर दिया है। तेल आप बहुत अच्छे से गर्म रखिए ताकि ये डालते के साथ अच्छे निकल जाएं। देखिए इसमें होल्स बन गए हैं जिसके कारण ये अंदर तक कुक भी हो रहा है और फ्लफी भी हो रहा है। इसे मैं निकाल के टिश्यू पेपर पे रख रही हूँ और अगर आप चाहें तो इसको पानी में भी रख सकते हैं। ये काफ़ी अंदर तक पक गया है, इसलिए मैं आपको एक दिखा रही हूँ तोड़ के कि देखिए अंदर से ये कितना सॉफ्ट है और पक गया है।
स्टेप थर्ड यहाँ पे हम फॉलो करेंगे। यहाँ पे मैंने दही लिया है जो कि फेंटा हुआ है, हल्दी है, बेसन है जो बचा हुआ था और पानी है। दही को एक चीज़ ध्यान रखना है, जितना हमने बेसन लिया है सेम कप से हमें दही लेना है, यानी एक कप बेसन है तो हमें एक कप ही दही लेना है। और हम दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी हल्दी डालनी है, एक कप पानी मैंने और डाला था जो दही वाली कटोरी से, और इसमें बेसन धीरे धीरे हमें मिलाना है। अगर आप चाहें तो बेसन और दही को मिलाते हुए और पानी यूज़ करते हुए आप इसका एक बैटर बना सकते हैं। नमक नहीं डालना है हमें। सारा बेसन हमने मिक्स कर लिया है इसमें। ये देखिए, ये कढ़ी को छौंकने के लिए जो मिक्सचर है वो है, और ये हमने प्याज और जो काटे थे वो है। जब काटे हैं तो यूज़ करना है तो छौंक में हम यूज़ कर रहे हैं, नहीं बेसिकली हमें यूज़ करना ही है। तो यहाँ पे मैंने लहसुन डाला है और मिर्च डाली है। लहसुन में एक सबसे बेसिक चीज़ होती है कि आप लहसुन को जलने ना दें। रोस्टेड होने का जो एक खुशबू होता है ना वो बहुत अच्छा होता है, पर लहसुन के जलने की जो खुशबू बहुत ही ज़्यादा खुशबू हो जाती है वो सही नहीं होती है। तो इसलिए हमें उसका ध्यान रखना है और उससे बचने के लिए हमें प्याज काट के रखना है और फटाफट मिक्स कर देना है। तो यहाँ देखिए मैंने प्याज मिक्स कर लिया है। हल्का भूनूंगी मैं, थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो जाने तक, और मुझे गैस को ऑफ़ कर देना है। Yes, this is the secret. अगर हम गैस बंद नहीं करेंगे तो हम जब कढ़ी डालेंगे तो वो फट जाएगी। यस, तो मेरा जितना भी पैन गरम है वो पहले से गरम होने के कारण उसमें थोड़े आपको बुलबुले दिख रहे थे, पर मैंने गैस बंद रखा है और इस समय मैं इसको कलछन से बिल्कुल चला।
अब इसी समय में इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। जो मैंने पानी रखा हुआ था बेसन का, वही पानी मैं इसमें डाल दूँगी। पूरा एक कटोरी पानी मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसका बिल्कुल पतला सा एक मिक्सचर तैयार कर लूँगी, यानी कि हमें कढ़ी बिल्कुल पतली कर देनी है। अब इसको अच्छे से स्टर करना है। गैस ऑन कर दिया है मैंने और इसको मैं स्टर कर रही हूँ, लेकिन गैस ऑन होने के साथ जब ये उबलने को आती है तो इस समय हमें ज़्यादा ध्यान रखना है और इसे बहुत अच्छे से चलाते रहना है। चलाना हमें नहीं छोड़ना जब तक एक उबाल ना आ जाए। एक उबाल आने तक हमें चलाना है। देखिए थोड़ी गाढ़ी हो गई है, घबराना नहीं है क्योंकि ये फटेगी नहीं, हमने इसमें नमक नहीं ऐड किया है। अब इसको हम ढक देंगे और ढक के इसको रचने के लिए छोड़ देंगे। लगभग 15 मिनट्स तक आप इसको मीडियम करके छोड़ दीजिए और इसे पकने दीजिए। देखिए ये पतली भी हो गई क्योंकि हमने नमक नहीं डाला था। अगर हम नमक डाल देते तो ये थिक हो जाती। और यहाँ पे मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है और उसको भी मैं ऐड करके इसको थोड़ा पका लूँगी।
और 10 मिनट में इसको दम पे छोड़ देती हूँ। ये देखिए थोड़ी गाढ़ी हो गई है अब। अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और उसके बाद मैं इसमें पकौड़े डाल रही हूँ। नमक डालने से पहले मैंने गैस बंद कर दी है और बंद करके मैंने पकौड़े डाले हैं। अब इसको अच्छे से स्टर करके, ज़्यादा नहीं पकाना, बस हमें रचने के लिए छोड़ देना है ताकि कढ़ी पकौड़ों के अंदर चली जाए।
ये हमारी रेसिपी का सबसे लास्ट पोर्शन है। इसमें मैंने पाँच फ़ोरन लिया है, सूखी लाल मिर्च, कड़ी पत्ता, सूखा हुआ अजवाइन और हींग। गरम सरसों के तेल में मैंने इसको सभी को डाल दिया है और सबसे अंत में हींग और आप कड़ी पत्ता डालिए। उस गरम छौंके को रखिए और एक बार अपना कड़ी चेक कर लीजिए। आप चाहें तो इसमें भी छौंका लगा सकते हैं, पर मैंने सर्विंग बाउल में निकाला है। ये देखिए पकौड़े अंदर से कितने ज़्यादा जूसी हो गए हैं। यहाँ पे देखिए मैंने बाउल में निकाल लिया है और सबसे अच्छी टिप मैं यहाँ करने वाली हूँ, जिससे कि आपकी कढ़ी में जान आ जाएगी। ये है मेरा लास्ट एंड फाइनल स्टेप। हल्का सा मिर्च मैंने लिया और उसको डाला और कलर देखिए कितना फाइन है और आवाज़ सुनिए आप, ये कितनी, कितना अच्छा लुक दे रहा है, जिससे कि ये इसकी सर्विंग सबसे ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, है ना। आवाज़ देखिए इसकी कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है ये। और इसको ढक दीजिए आप, सारे फ्लेवर इसके अंदर ही रह जाएंगे। तो बताइए कैसी लगी कढ़ी हमारी, है ना अच्छी? अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। kitchen expert corner आपका ही कॉर्नर है, आप कभी भी कोई भी रेसिपी देख सकते हैं। अगर आपको किसी रेसिपी की डिमांड है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। So friend, thanks for watching,
bye bye.